Hello student, welcome to study and blog with Rashmi. तो चलिए फ्रेंड्स कंटिन्यू करते हैं आज की क्लास। कल की क्लास में मैंने आपको दो चैप्टर कंप्लीट करवा दिए थे। तीसरा चैप्टर आपका शुरू हो गया था और जो था आर्थिक प्रणाली यानी कि इकोनॉमिक सिस्टम। आर्थिक प्रणाली किसे कहते हैं, आर्थिक प्रणाली कितने प्रकार की होती है, टाइप्स भी मैंने आपको बता दिए थे। तीन प्रकार की होती है आर्थिक। तो मैं आशा करती हूँ कि आप लोगों ने नोट डाउन कर लिया होगा। और आर्थिक प्रणाली कितने प्रकार की होती है ये भी मैंने आपको समझा दिया था। आर्थिक प्रणाली तीन प्रकार की होती है, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, समाजवादी अर्थव्यवस्था और तीसरी थी मिश्रित अर्थव्यवस्था, जिसमें मैंने आपको पूंजीवादी अर्थव्यवस्था थोड़ी बता दी थी और उसकी विशेषताएँ भी बता दी थी, यानी कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं ये भी बता दिया था। उसकी डेफिनेशन लिखवाई थी मैंने बैनहम के शब्दों में और एक और थी लूक लुक्स एंड हर्ट्स के शब्दों में। दो डेफिनेशन मैंने लिखवाई थी। आशा करती हूँ आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। और पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की विशेषताएँ मैंने आपको नोट डाउन करवा दी थी, दस विशेषताएँ थी, इनको मुझे समझाना था। तो आज की क्लास हम यहीं से शुरू करते हैं विशेषताओं से, यानी कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की विशेषताएँ। तो आपने नोट डाउन तो कर ही लिया होगा, तो नोट डाउन कर लिया है तो पहली आप देख लीजिए, पहली वाली क्या लिखी है उसमें। पहली है संपत्ति पर निजी स्वामित्व, ये पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की विशेषता होती है। तो सबसे पहले कौन सी विशेषता है? संपत्ति पर निजी स्वामित्व, यानी कि पूंजी यानी कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में उत्पत्ति के साधनों पर व्यक्तिगत स्वामित्व या व्यक्तिगत नियंत्रण होता है। जो भी हमारे पास प्राकृतिक संसाधन होते हैं, चाहे वो सही, चाहे वो मानवकृत संसाधन हो, चाहे वो प्राकृतिक संसाधन हो, सभी पर व्यक्तिगत स्वामित्व होता है, यानी कि पर्सनल, ठीक है, निजी स्वामित्व होता है। वस्तुओं को प्राप्त करने, बनाने, उपयोग करने तथा बेचने का अधिकार ही व्यक्तिगत होता है और वो इसी को हम व्यक्तिगत संपत्ति भी कहते हैं। यानी कि वो कब बेचेगा, कितने में बेचेगा, किसे बेचेगा, ये सारे अधिकार व्यक्तिगत होते हैं, एक निजी व्यक्ति पर होते हैं और वही उसकी संपत्ति का अधिकारी होता है। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था जो होती है उसमें तीन प्रकार से कार्य होते हैं, ठीक है। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था तीन प्रकार से कार्य करती है। कैसे? व्यक्ति, पहला है व्यक्तिगत संपत्ति इस बात का निश्चय करती है कि उत्पत्ति के संबंध में निर्णय का अधिकार किसको होगा, अर्थात जिस व्यक्ति के पास संपत्ति होती है वही इस बात का निर्धारण करता है कि उत्पादन किस वस्तु का हो, कितने मात्रा में हो और किस स्थान पर होगा। समझ में आ गया?
जिस व्यक्ति के पास वो संपत्ति होती है, वो उसका पूरी तरह से उत्तराधिकारी होता है। वो निर्णय लेता है कि वस्तु कितनी बनेगी, कहाँ बनेगी और कितनी मात्रा में बनेगी या फिर किस वस्तु का उत्पादन होगा। एक पहली बात। दूसरी है, व्यक्तिगत संपत्ति से बचत व धन के संचय को प्रोत्साहन मिलता है। व्यक्तिगत संपत्ति देखो क्या होती है, पर्सनल संपत्ति होती है। तो इससे क्या होता है, हम बचत भी करते हैं और धन का संचय भी करते हैं, क्योंकि आ, सेविंग करना भी ज़रूरी होता है, तो सेविंग करते हैं और धन का संचय भी के करने के लिए, धन का संचय करने के लिए प्रोत्साहित होते हैं, क्योंकि ये हमारी खुद की संपत्ति है। तीसरा है, व्यक्तिगत संपत्ति से धन नष्ट होने से बचता है। जब व्यक्ति को इस बात का विश्वास हो जाता है कि उसका सुख उसकी संपत्ति पर निर्भर करेगा, तो वह उसकी यथाशक्ति सुरक्षा करता है और नष्ट होने से बचाता है। कहते भी हैं कि गवर्नमेंट का पैसा होता है, कोई इतना ध्यान नहीं देता है, बर्बाद हो रही हैं चीज़ें तो बर्बाद हो जाती हैं, लेकिन जब खुद की हो जाती हैं तो हम उनका ध्यान रखने लगते हैं, उनका कुशलता से यूज करने लगते हैं और उन्हें बचाने का प्रयास करते हैं। तो आपने देखा होगा कभी-कभी जब गवर्नमेंट अभी हम अभी हम सुनते हैं जैसे कि गवर्नमेंट निजीकरण कर रही है। निजीकरण का मतलब यही होता है कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था किसी जो उसको खरीद सकता है उसको दे देते हैं, जिससे कि उसका रख रखाव और उससे उत्पादन ज़्यादा होने लगता है, तो उसको मुनाफा भी होता है, उसको फ़ायदा होता है, तो उसके माध्यम से फिर गवर्नमेंट को भी फ़ायदा होता है। इसीलिए गवर्नमेंट निजीकरण कर देती है। ठीक है, समझ में आ गया। संपत्ति पर निजी स्वामित्व यानी कि संपत्ति पर पूरे प्राकृतिक संसाधन, उत्पादन पर, उत्पत्ति के साधनों पर, उत्पादन पर, सब पर व्यक्तिगत स्वतंत्रता होती है, व्यक्तिगत स्वामित्व होता है। समझ में आ गया होगा। चलिए दूसरा पॉइंट है आर्थिक स्वतंत्रता। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में प्रत्येक नागरिक को अपनी व्यक्तिगत पूंजी और उससे प्राप्त होने वाली आय को अपनी इच्छा अनुसार व्यय करने की स्वतंत्रता रहती है। ठीक है, किसी का भी हस्तक्षेप नहीं होता है, कोई उसे ये नहीं कह सकता कि आप अपनी संपत्ति को कैसे खर्च करो। ये उसका खुद का निर्णय होता है कि वो अपनी इस अपनी संपत्ति को, अपनी आय को किस प्रकार और कहाँ पर खर्च करे। व्यावसायिक भी स्वतंत्रता रह, आर्थिक स्वतंत्रता तो रहती है, लेकिन व्यावसायिक स्वतंत्रता भी रहती है। राज्य सरकार कुछ प्रतिबंध लगाती है, उन प्रतिबंधों को अगर छोड़ दें तो बाकी के जितने भी अधिकार होते हैं, निर्णय लेने की जो चीज़ें होती हैं, वो सारी व्यक्तिगत होती हैं और निजी हित में होती हैं। वो जो व्यक्ति होता है वो स्वयं निर्णय लेता है कि उसे किस वस्तु का उत्पादन करना है, कौन सा उद्योग लगाना है और अपनी आय को कहाँ कहाँ पर व्यय करना है। ठीक है, तीसरा है आपका पॉइंट लाभ की प्रवृत्ति, यानी कि पूंजीवादी उत्पादन प्रणाली में लाभ खुद को होता है, इसलिए हम अपने साधनों का उचित विदोहन करते हैं, कोई भी चीज़ें व्यर्थ नहीं होने देते। ठीक है, समझ में आ गया। पूंजीवादी उत्पादन प्रणाली में उत्पादन की मात्रा, उत्पादन और रोजगार का जो अंश होता है वो स्वयं का होता है, किसी और राष्ट्र का, किसी देश का उसमें कोई भी हिस्सा नहीं रहता है, स्वयं का रहता है। लाभ की प्रवृत्ति के चलते व्यक्ति बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, अपनी प्राकृतिक संसाधनों का, अपने संसाधनों का उचित विदोहन करते हैं, बिल्कुल भी व्यर्थ नहीं होने देते। तीसरा है, चौथा है इसका पॉइंट उत्तराधिकार। उत्तराधिकार तो समझ ही गए होंगे। प्रत्येक संपत्ति के स्वामी को यह अधिकार होता है कि वह स्वतंत्रता पूर्वक इस बात का निश्चय करे ले कि उसकी मृत्यु के बाद उसकी संपत्ति का अधिकारी कौन होगा। समझ में आया कि जो उसकी अभी संपत्ति है उसके जाने के बाद उस संपत्ति का अधिकारी कौन होगा, वो नॉमिनी कौन होगा, वो इस बात का उसको खुद को अधिकार रहता है कि वो किसको अपनी संपत्ति का उत्तराधिकारी बनाए। समझ में आ गया। चलिए पांचवा पॉइंट देख लेते हैं, सामाजिक वर्ग भेद। सामाजिक वर्ग भेद का मतलब होता है निर्धन और अमीर वर्ग। समझ में आ गया। अब पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में क्या होता है, धनी और निर्धन अथवा शोषित और शोषक अथवा मिल मालिक और श्रमिक दो वर्गों में विभाजित हो जाता है। ठीक है, धनी और निर्धन या शोषित और शोषक और मिल मालिक या श्रमिक वर्ग। ठीक है, ये दो वर्गों में विभाजित हो जाता है और दोनों के बीच इतनी चौड़ी खाई उत्पन्न हो जाती है कि इनमें दोनों में वर्गों में संघर्ष होना शुरू हो जाता है। तो ये विशेषता भी कह सकते हैं या फिर ये कमी भी कह सकते हैं कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में मिल मालिकों के बीच और श्रमिकों के बीच एक बहुत बड़ा संघर्ष उत्पन्न हो जाता है, यानी कि सामाजिक वर्ग संघर्ष उत्पन्न हो जाता है। छठवां पॉइंट है आपका समन्वय रहित उत्पादन प्रणाली। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में उत्पत्ति के विनियोग के विषय में किसी केंद्रीय संस्था का निर्देशन नहीं होता तथा व्यवसायों का कोई भी विचार युक्त निगमन नहीं होता। इसमें संपूर्ण अर्थव्यवस्था स्वयं संचालित होती है, यानी कि कोई भी केंद्र की तरफ से कोई भी इसके ऊपर अधिकार नहीं होता, केंद्र नहीं बताती है कि आप क्या करें क्या ना करें, स्वयं संचालित प्रणाली होती है। ये जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था होती है ये स्वयं संचालित होती है, इस पर किसी का कोई भी अधिकार नहीं होता है और ना ही कोई विचारधारा इसमें अंतर्गत, इसके अंतर्गत आती है। अगला पॉइंट देख लेते हैं, प्रतिस्पर्धा। देखिए प्रतिस्पर्धा यानी कि आपस में स्पर्धा, ठीक है, जब व्यक्तिगत लाभ होते हैं तो स्पर्धा तो होती ही है। प्रत्येक व्यक्ति को वस्तुओं को खरीदने की, चुनने की स्वतंत्रता होती है, उत्पादन क्षेत्र में कुशलता में वृद्धि होती है और पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में पूर्ण प्रतियोगिता नहीं पाई जाती। ठीक है, पूंजीवादी जो अर्थव्यवस्था होती है पूर्ण प्रतियोगिता नहीं पाई जाती, हमेशा ही अपूर्ण प्रतियोगिता देखने को मिलती है।
चलिए, अगला है विनाशशील प्रवृत्ति। विनाशशील प्रवृत्ति, अभी हमने आपको सामाजिक वर्ग संघर्ष बताया था कि आ, कैसे श्रमिक वर्ग और मालिक वर्ग दो अलग अलग हिस्सों में बट जाता है। उसी तरह से यहाँ पर भी है विनाशशील प्रवृत्ति, यानी कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में समाज धनी और निर्धन दो वर्गों में विभाजित हो जाता है। छोटे छोटे उत्पादक भी प्रतियोगिता में असफल होकर श्रमिक वर्ग में बदल जाते हैं, यानी कि छोटे छोटे जो उत्पादक होते हैं, जो उत्पादन करने वाले होते हैं, वो भी इसी स्पर्धा में पिस जाते हैं और श्रमिक वर्ग में अपने उत्पादन को बंद कर देते हैं और श्रमिक वर्ग में बदल जाते हैं। पूंजी पूंजीपति जो होते हैं वो अधिकाधिक लाभ कमाने के लिए श्रमिक वर्ग को शोषण करते हैं और जिससे वर्ग संघर्ष की उत्पत्ति हो जाती है। ये हमारी अर्थव्यवस्था के लिए अच्छी बात नहीं है। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में इस तरह की जो विषय, इस तरह की जो घटना है वो देखने को मिलती है। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में वर्ग संघर्ष का उदय होता है क्योंकि इसमें धनी और ज़्यादा धनी होना चाहता है और वो श्रमिक वर्ग यानी कि निर्धन वर्ग का शोषण करता है। अगला है मूल्य तंत्र। पूंजीवादी में मूल्य तंत्र एक निर्देशन यंत्र के समान है जो उत्पादक, उपभोग, वितरण एवं व्यवसाय का प्रत्येक क्षेत्र में मार्गदर्शन करता है। आर्थिक स्वतंत्रता होते हुए भी, वैसे तो देखो आर्थिक स्वतंत्रता आर्थिक स्वतंत्रता होती है तो जो मूल्य का निर्धारण होता है वो व्यक्ति स्वयं करता है क्योंकि व्यक्तिगत होता है, लेकिन कभी-कभी आर्थिक स्वतंत्रता के रहते हुए भी व्यक्ति को अपने निर्णय मूल्य परिवर्तनों के आधार पर ही लेने होते हैं। ठीक है, अगला है आपका साहसी को महत्व, यानी कि ये लास्ट पॉइंट है आपका दसवां, साहसी को महत्व। साहसी, देखो साहसी कौन होता है? उद्यमी। उद्यमी कौन होता है? जो उद्योग चलाता है। समझ में आ गया होगा। जो उद्योग लगाते हैं, बड़े-बड़े उत्पादन वस्तुओं का करते हैं, तो जो बड़े-बड़े उद्योग होते हैं उनको चलाने वाले को उद्यमी कहते हैं, यानी कि वही उसी को साहसी कहते हैं क्योंकि वो साहस करता है, जोखिम उठाने का साहस करता है, अपना पैसा उसमें, अपनी पूंजी उसमें जो उत्पादन में लगाता है तो एक तरह से जोखिम उठाता है, तो उसके लिए उसे साहसी होना पड़ता है क्योंकि अगर वो साहसी नहीं होगा तो उत्पादन नहीं कर सकता, कोई भी उद्योग नहीं चला सकता। पूंजीवादी उत्पादन प्रणाली में साहसी के जोखिम उठाने का विशेष महत्व होता है। पूंजीवादी उत्पादन प्रणाली सदैव ही मांग के अनुमान पर चलती है और जोखिम उठाती है, इसलिए इसमें जोखिम का काम बहुत महत्वपूर्ण होता है और इसमें साहसी के साहस का ध्यान रखा जाता है, यानी कि साहसी को महत्व दिया जाता है क्योंकि वो जोखिम उठाता है उत्पादन करने के लिए। ठीक है, आशा करती हूँ आपको ये सारी विशेषताएं समझ में आ गई होंगी। तो इनको नोट डाउन करना हो तो कर लीजिएगा, और नहीं तो जहाँ जहाँ आपको थोड़ा सा लगे एक दो लाइन समझने के लिए तो वहाँ पर लिख लीजिएगा, पूरा डिटेल में लिखने की ज़रूरत नहीं है, समझ में आ ही गया होगा तो आप केवल पॉइंट पॉइंट लिखिएगा, और अगर लगे तो पॉइंटों में एक दो लाइन लिख लीजिएगा, जिससे आपको ये समझ में रहेगा कि वर्ग संघर्ष क्या होता है, उत्तराधिकार क्या होता है, और बाकी का आप अपने समझ से लिख देंगे। तो ये हो गई आपकी विशेषताएं। चलिए अब अगला इसमें टॉपिक देखेंगे हम, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के लाभ। ठीक है, ये तो विशेषताएँ हो गई। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के क्या लाभ होते हैं, क्या दोष होते हैं, ये हम अभी आपके साथ डिस्कस करेंगे। चलिए, तो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के लाभ हेडिंग डाल दीजिए आप, और उसमें पहला पॉइंट लिख लीजिए रहन सहन के स्तर में वृद्धि, दूसरा है लचीलापन, तीसरा पॉइंट है उत्पादन में वृद्धि, चौथा पॉइंट है स्वतंत्रता, पांचवा पॉइंट है स्वयं चालकता, छठवां पॉइंट है मितव्ययता, सातवां है न्यायशीलता, आठवां है जनतंत्रीय प्रकृति। आठ पॉइंट इसमें मैंने आपको बताए हैं। तो जब भी आप एग्ज़ाम में लिखें तो कम से कम पाँच पॉइंट तो आप लिख ही दें, पाँच पॉइंट से कम ना लिखें, पाँच पॉइंट आप लिख दीजिए। आठ पॉइंट हैं, आप आठ याद करेंगे तो पाँच तो आप आराम से लिख सकते हैं। तो जो आपको सही लगे आप उसमें से वो लिख दीजिए। आठों लिखते हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं लिख पाते हैं, पाँच ही लिखते हैं तो भी आपका काम हो जाएगा। जितने नंबर आप कलेक्ट करना चाहते हैं वो पाँच पॉइंटों में आपके कलेक्ट हो जाएंगे। चलिए, तो सबसे पहले देखते हैं रहन सहन के स्तर में वृद्धि। ठीक है, रहन सहन के स्तर में वृद्धि से क्या मतलब होता है? पूंजीवादी प्रणाली में उत्पादन की मात्रा में वृद्धि होती है, जिससे नागरिकों के जीवन स्तर में परिवर्तन होता है। जीवन स्तर उनका बदलता है और उनका रहन सहन भी बढ़ता है, क्योंकि जब पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में बहुत सारे रोजगार मिलते हैं, रोजगार मिलते हैं तो आय बढ़ती है, आय बढ़ती है तो वस्तुओं का उपभोग होने लगता है और उपभोग होता है तो मांग बढ़ जाती है, मांग बढ़ती है तो उत्पादन होने लगता है, जिससे हर व्यक्ति को रोजगार मिलना शुरू हो जाता है। रोजगार मिलने से आय प्राप्त होने लगती है और नागरिकों के जीवन स्तर में वृद्धि हो जाती है, उनका जीवन स्तर भी यानी कि उसका रहन सहन भी बढ़ जाता है। दूसरा है लचीलापन। ठीक है, पूंजीवादी समर्थकों के अनुसार ये प्रणाली कैसी है? लचीली है और इसे परिवर्तित किया जा सकता। लचीलेपन का मतलब होता है उसमें इलास्टिसिटी है, यानी कि उसे हम परिवर्तित कर सकते हैं, समय के अकॉर्डिंग उसे बदला जा सकता है। ठीक है, प्रबंध कार्यकारिणी को बदला जा सकता है, मैनेजमेंट को बदला जा सकता है, श्रमिकों को बदला जा सकता है, हर चीज़ को इसमें आप बदल सकते हैं, क्योंकि इसमें आपके व्यक्तिगत निर्णय होते हैं। तो आप जब चाहें जब समय के अकॉर्डिंग, काम के अकॉर्डिंग चीज़ों को परिवर्तित कर सकते हैं। तीसरा है उत्पादन में वृद्धि। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में उत्पादन में वृद्धि होती है क्योंकि हर व्यक्ति लाभ कमाने के उद्देश्य से ही उद्योग करता है, तो इसमें ज़्यादा लाभ कमाने के लिए ज़्यादा उत्पादन में वृद्धि होती है और नई-नई वस्तुओं का भी उत्पादन होता है, क्योंकि अपने आप को मार्केट में बनाए रखने के लिए नई-नई चीज़ों को मार्केट में उतारना ज़रूरी होता है। तो नई-नई चीज़ों का उत्पादन होता है तो उत्पादन में वृद्धि होती है।
चौथा है स्वतंत्रता। तो अभी मैंने आपको पहले भी बताया था कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में स्वतंत्रता होती है। आप कुछ भी निर्णय लें, जो भी निर्णय लें, वो आपके पर्सनल निर्णय होते हैं, उस पर किसी का भी कोई उत्तरदायित्व नहीं होता है। कितना बनाना है, कितना उत्पादन करना है, कितना बेचना है, किसको बेचना है, क्या बनाना है, सारे निर्णय आप ही के होते हैं। अपनी आय का, अपने व्यय का, अपनी आय को आप किस तरह से व्यय करते हैं, इसमें आपकी स्वयं की स्वतंत्रता रहती है। समझ में आ रहा है? चलिए, पांचवा है स्वयं चालकता। स्वयं चालकता का मतलब है कि ये स्वयं संचालित होती है, इस पर किसी भी केंद्र का, राज्य का कोई हस्तक्षेप नहीं होता है। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था स्वयं संचालित होती है। ठीक है, स्वयं संचालितता के कारण इसमें त्रुटि होने की संभावना नहीं होती है और अगर गलती हो भी जाती है तो वो तुरंत ही संभाल दी जाती है, यानी कि स्वयं शीघ्र समाप्त हो जाती है। छठवां है मितव्ययता। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में बहुत मितव्ययता का मतलब होता है चीज़ों को व्यर्थ ना करना, उनका सही मात्रा में उपयोग करना। ठीक है, एक तरह से कह सकते हैं कंजूसी से उपयोग करना। कंजूसी तो नहीं हो सकती, लेकिन हाँ उसी तरह से हो सकता है कि अपनी चीज़ों को बहुत ज़्यादा वेस्ट मत करना, यानी कि कोशिश करना कि न्यूनतम लागत पर ही हम वस्तुओं को बना लें, जिससे हमें अधिक से अधिक लाभ की प्राप्ति हो जाए। जो भी हमारे पास प्राकृतिक संसाधन है, जो भी मानवीय संसाधन है, उनका हम इस तरह से प्रयोग करें कि हमें न्यूनतम लागत पर वस्तु प्राप्त हो जाए। अगला है सातवां, न्यायशीलता। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के जो समर्थक हैं उनका कहना है कि ये प्रणाली न्यायशील है क्योंकि इसमें प्राकृतिक नियमों के अनुसार अधिक योग्य व्यक्ति ही प्रतियोगिता में ठहर पाता है। जिसमें ज़्यादा योग्यता होगी वही इस प्रतियोगिता में ठहर पाएगा, जिसमें योग्यता नहीं होगी वो इस प्रतियोगिता से बाहर हो जाता है। चलिए आठवां पॉइंट है जनतंत्रीय प्रकृति। जनतंत्रीय प्रकृति का मतलब होता है जो उपभोक्ता जो होता है वो संप्रभु होता है, यानी कि उत्पादक को उसी की इच्छा, उसी की फैश, उसी की रुचि, उसी की मांग के अनुसार उत्पादन करना पड़ता है। उपभोक्ता द्वारा उपभोग वस्तुओं का निर्णय मूल्य तंत्र के द्वारा होता है। ठीक है, समझ लीजिए कि जो उपभोक्ता मांग, जो उपभोक्ता मांग करता है उसी वस्तु को उत्पादक बनाता है, उसकी रुचि के अकॉर्डिंग, उसकी मांग के अकॉर्डिंग और फैशन के अकॉर्डिंग। समझ में आ गया? ये है इसकी पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के लाभ। चलिए एक और इसमें अगला टॉपिक है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के दोष। समझ में आ गया? पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के लाभ आ गया समझ में। अब पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के दोष, तो आप समझ लीजिए पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के दोष अभी मैंने आपको दो बताए थे पहले ही विशेषताओं में। पहला था सामाजिक वर्ग भेद और दूसरा था विनाशशील प्रवृत्ति, यानी कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में सबसे ज़्यादा दोष जो है वो है वर्ग संघर्ष। ठीक है, चलिए, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के दोष बहुत ज़्यादा नहीं है, ऐसे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं है। तो बेकारी है, अति उत्पादन है, न्यून उत्पादन है, सामाजिक वर्ग संघर्ष है, व्यापारिक चक्र है, आर्थिक सामाजिक दोषों का उद्भव इस व्यवस्था के अंतर्गत पाया जाता है। ठीक है, समझ में आ गया होगा। तो ये हो गया आपका पूंजीवाद, पूंजीवाद का अर्थ, पूंजीवाद की विशेषताएं, पूंजीवाद अर्थव्यवस्था के लाभ और पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के दोष। तो चलिए अभी हम शुरू करेंगे दूसरा इसका समाजवाद। ठीक है, मेरे पास ये दो बुक हैं, तो जिसमें मुझे टॉपिक अच्छा लगता है उसी से मैं आपको पढ़ा देती हूँ, क्योंकि मेरा काम ही है कि आप लोगों को बेस्ट देना। जो भी अच्छी डेफिनेशन मुझे लगती है, जिसमें भी लगता है कि आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, वही उसी बुक से मैं आपको पढ़ा देती हूँ। तो दोनों बुक मैं अपने पास रखती हूँ। ये देखिए, ये वाली बुक भी मेरे पास रखी रहती है, ये वाली भी। तो जहाँ जो भी टॉपिक मुझे अच्छा लगता है उस टॉपिक को मैं आपको पढ़ा देती हूँ। चलिए, तो दूसरा आप हेडिंग डाल दीजिए समाजवाद। समाजवाद की हेडिंग डाल करके छोड़ दीजिएगा। इसे मैं अगली क्लास में कंटिन्यू करूंगी समाजवाद की विशेषताओं के साथ। उसके बाद आपका एक टॉपिक इसमें और रह जाएगा मिश्रित अर्थव्यवस्था, तो उसे भी पढ़ाऊंगी। अभी क्लास को एंड करती हूँ। जितने भी स्टूडेंट इस चैनल से जुड़ गए हैं वो प्लीज़ इस चैनल की लिंक को शेयर कर दें और बच्चों के पास, जिससे कि वो लोग भी जुड़ जाएं, उनका भी सिलेबस कंप्लीट होता चले, नहीं तो उन लोगों का छूट जाएगा।